ये सिंबल आप में से काफ़ी लोगों ने बहुत जगह देखा होगा, पर क्या कभी सोचा है इसका मतलब क्या होता है? काफ़ी लोग इस सिंबल को गुड लक के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं। इस सिंबल को कहते हैं yin and yang और आज हम इसी बारे में बात करेंगे। Yin and yang Chinese culture में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जो हज़ारों सालों से चला आ रहा है। ये केओस एंड ऑर्डर को दर्शाता है, मतलब एक के बिना दूसरे का कोई वजूद नहीं। यूनिवर्स कॉस्मिक ड्यूअलिटी से मिलकर बना है। इसमें प्रेजेंट हर चीज़ की दो ऑपोजिट साइड्स होती हैं, जो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती हैं। कभी-कभी नेचर वाइज यिन को फेमिनिन और यांग को मैस्कुलिन भी बोला जाता है। Yin and yang philosophy आज से लगभग साढ़े तीन हज़ार साल पुरानी है, जिसे नाइन्थ सेंचुरी बी सी ई में एक बुक आई शिंग और बुक ऑफ चेंजेस में डिस्कस किया गया था। उस वक्त yin and yang symbol का use sun, moon and stars के मूवमेंट्स जानने के लिए किया जाता था। Taoism के बारे में काफ़ी लोग जानते ही होंगे। इसकी philosophy भी yin and yang से इन्फ्लुएंस्ड है। कभी-कभी यिंग कैरेक्टराइज किया जाता है एज एन इनवर्ड एनर्जी जो डार्क, स्टिल और नेगेटिव होती है, एंड यांग कैरेक्टराइज किया जाता है एज एन आउटवर्ड एनर्जी जो ब्राइट एंड पॉजिटिव होती है। Yin and yang पेयर में ही आते हैं, जैसे moon and sun, female and male, dark and bright, cold and hot, passive and active, negative and positive. ये दोनों एक दूसरे पर रिलाई करते हैं, एक के बिना दूसरा अधूरा है, जैसे लाइट के बिना शैडो एग्जिस्ट नहीं कर सकता। सारा यूनिवर्स यिंग एंड यांग के कॉन्सेप्ट पर वर्क करता है। Yin and yang हर चीज़ में है। ये ऐसा है जैसे एक सिक्के के दो पहलू, इसलिए इनका बैलेंस बहुत ज़रूरी होता है। Yin and yang को tai chi नाम से भी जाना जाता है। इसका सिंबल एक सर्कल से मिलकर बना होता है जो कर्व्ड लाइन के थ्रू दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। एक पार्ट ब्लैक होता है जिसे यिन कहते हैं एंड दूसरा वाइट जिसे यांग कहते हैं।
दोनों साइड्स के सेंटर पे एक दूसरे के ऑपोजिट कलर का डॉट होता है, जिसका मतलब है दोनों साइड एक दूसरे का सीड कैरी करते हैं। कर्वी लाइन बताती है इन दोनों ऑपोजिट्स के बीच कोई सेपरेशन नहीं है, इसलिए yin and yang symbol universe में प्रेजेंट हर एक चीज़ की दो साइड दर्शाते हैं, जैसे duality, paradox, unity in diversity, change and harmony. Lao Tzu अपनी बुक द tao te ching में फेमिनिन द ग्रेट मदर के बारे में बात करते हैं, जो एक मिस्टीरियस पैसिव फोर्स है, जिसे ब्लैक पार्ट और मैस्कुलिन जो विजिबल एंड प्रोमिनेंट है उसे वाइट पार्ट दर्शाता है। मैन एंड वुमेन दोनों ही yin and yang characteristics possess करते हैं। अब सवाल आता है yin and yang के बीच डिफरेंस क्या है, यिन क्या हो सकता है एंड yang क्या हो सकता है। yin and yang क्या है ये सिचुएशन पर डिपेंड करता है। lao tzu ने tao te ching के चैप्टर टू में कहा है, being and non being produce each other, difficult and easy एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, लॉन्ग एंड शॉर्ट एक दूसरे को डिफाइन करते हैं, हाई एंड लो एक दूसरे को अपोज करते हैं। इन सभी एग्जाम्पल्स में एक यिन है तो दूसरा yang. यिन एक सीरीज़ ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स को दर्शाता है जिनका nature cold, empty, dark and passive होता है। वहीं दूसरी तरफ yang एक एक्टिव एंड मैस्कुलिन एलिमेंट माना जाता है जो लाइट, वार्मथ, हाइट, फुलनेस को दर्शाता है। इसलिए बीइंग yang है और नॉन बीइंग यिंग। एक के बिना दूसरे का एग्जिस्टेंस पॉसिबल नहीं। अब आप सोच रहे होंगे इसका मतलब यिन वीकनेस को शो करता है। yang स्ट्रॉन्ग ज़रूर है मगर यिन की वैल्यू ज़्यादा होती है। यिन ग्रेट पावर कंटेन करता है। इसकी पावर को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एक मग हार्ड मटेरियल से बना होता है जो कि yang को रिप्रेजेंट करता है, बट मग को यूज़फुल क्या बनाता है? आंसर इज़ इसकी एम्प्टीनेस, क्योंकि बिना एम्प्टीनेस के मग में लिक्विड नहीं आ सकता। अगर इसी नज़र से हमारे चारों तरफ देखा जाए तो पता लगता है एम्प्टीनेस हर चीज़ का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट होती है। जैसे अगर एक रूम एम्प्टी ना हो तो आप उसमें एंटर नहीं कर सकते। यूनिवर्स में वास्ट एम्प्टी स्पेस के बिना सोलर सिस्टम फंक्शन नहीं कर पाएगा।
ऐसे ही ज़िंदगी में एम्प्टीनेस फील किए बिना स्पेशल चीज़ों की प्रेजेंस नहीं समझी जा सकती। बट सोसाइटी पैसिविटी को कमज़ोर समझती है। उनके लिए मैटर करता है हमेशा एक्टिव रहना। उन्हें रिजल्ट्स जल्दी जल्दी चाहिए होते हैं एंड सो ऑन। इसी वजह से हम पैसिव एलिमेंट्स की रिस्पेक्ट नहीं करते, जबकि उन पैसिव एलिमेंट्स के बिना दूसरी साइड एग्जिस्ट नहीं कर सकती। पैसिविटी हर अकॉम्पलिशमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मसल्स जिम में वर्कआउट के दौरान नहीं बनती, वो तब बनती हैं जब आप वर्कआउट के बाद रेस्ट करते हैं, जिसे नेचुरली मसल टिश्यूज़ स्ट्रॉन्ग बनते हैं। Lao Tzu also said that no movement is possible if an opposite movement hasn't occurred before it. If you want something to return to the source, you must first allow it to spread out. If you want something to weaken, you must first allow it to be strong. If you want something to be removed, you must first allow it to flourish. If you want to possess something, you must first give it away. Lao Tzu. इसलिए हम कह सकते हैं सब कुछ एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री मैनिफेस्टेशन है। yin and yang एक दूसरे को क्रिएट करते हैं, सपोर्ट करते हैं और कॉम्प्लीमेंट करते हैं। yin and yang हर जगह है। Every object, every living organism, every cell, every single component. Non doing या एफर्टलेस एक्शन को दाओइस्ट व्यू वे भी कहते हैं, जिसका yin and yang important part है। वू वे इस बारे में है कि हमें कब एक्ट करना है और कब नहीं। ये फ्लो स्टेट को दर्शाता है, just go with the flow. जैसे पानी का नेचर सबमिसिव एंड वीक ज़रूर लगता है, पर पानी अपनी शेप रास्ते में आने वाली हर एक रॉक एंड स्टोन के अकॉर्डिंग बदल लेता है, फिर चाहे वो कितनी भी हार्ड क्यों ना हो। इसलिए ज़िंदगी में कुछ इवेंट्स पर एक्ट ना करना ही बेहतर है एंड रास्ते अपने आप बनते चले जाते हैं। वाइस पैसिविटी, जिसे यिन शो करता है, हज़ारों सालों से chinese पॉलिटिक्स, डिप्लोमेसी और बिजनेस का बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट रही है। वो पैसिव होना कमज़ोर नहीं समझते, बल्कि दाओइस्ट जो wisdom देते हैं उसके अकॉर्डिंग किसी बुरी सिचुएशन में तुरंत एक्ट करने से बेहतर है दूसरे लोग जिन्हें खुद पर कंट्रोल नहीं उन्हें एक्ट करने देना चाहिए और खुद उस मैटर के अकॉर्डिंग जो डायरेक्शन दिख रही है उसमें फोकस करना चाहिए।
इसलिए काफ़ी चीज़ों में हमारा एक्ट ना करना ही फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि कभी-कभी एक्ट करना उन सिचुएशंस को और बिगाड़ देता है। एक्ट ना करके हम यिन स्टेट में आ जाते हैं जो पैसिव रहती है। इसलिए ये समझना होगा कब एक्ट करना है और कब नहीं। आप खुश हैं ये कैसे पता चलता है? जब आपने दुख देखा हो। कोई डिश टेस्टी है वो कब पता चलता है? जब आपने कोई बुरी डिश टेस्ट करी हो। कोई चीज़ ब्यूटीफुल है ये कब पता चलता है? जब आपने कोई अगली चीज़ देख रखी हो। इसलिए ज़िंदगी में कोई भी चीज़ तब फील होती है जब उसके ऑपोजिट्स का एक्सपीरियंस आपको पहले हो रखा हो। जैसे कि आप जानते हैं एक साइड के बिना दूसरी साइड एग्जिस्ट नहीं कर सकती। इसलिए लाइफ में जो भी कुछ होता है या हो रहा है वो yin and yang का कॉम्बिनेशन है। दो ऑपोजिट साइड्स, एक डार्क तो दूसरी वार्म। इसलिए अगर आपको अभी डार्कनेस महसूस हो रही है तो चिंता ना करें, ये भी जल्दी छँट जाएगी और लाइट वापस ज़रूर आए। Thanks for watching. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें एंड फ्यूचर में ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।